शारुखान स्टारर डंकी में आक्टर विकी कॉशल ने क्यूं किया था क्यामियो? क्या फिल्म में एक छोटा सा रोल करने के लिए खुद विकी ने किया था डारेक्टर राजकुमार हिरानी को अप्रोच? विकी कॉशल ने बता दिया वो स्पेशल रीजन जिसके चलते हुने फिल्म के लिए भरी थी हामी विकी कॉशल ने लास्ट यर आई डंकी में अपने क्यामियो परफॉर्मस से खूब अटेंशन कीजी थी फिल्म में विकी के स्मॉल अपियरंस ने लोगों को हैरान भी किया था आखिर क्यों विकी डंकी में क्यामियो करने के लिए हो गए अगरी? अब आक्टर ने खुद इसके पीछे की वज़े का किया है खुलासा विकी ने बताया कि कैसे वो संजू के बाद फिल्म में कर राजकुमार हिरानी के साथ फिर से होना चाहते थे असोसियेट और इसलिए he went after the role येस, you heard it right विकी राजकुमार हिरानी के काम को इतना एड्मार करते हैं इस रोल के बारे में पता चलते हैं उन्होंने खुद डिरेक्टर को कॉल किया और बिना फिल्म की स्क्रिप्ट सुने ही सुखी के पाथ को करने के लिए हो गए राजी अपने क्रीसंट इंट्रिव्यू में इस पूरे किस्से को रिकॉल करते हुए विकी सेट I told Raju sir that even if he had wanted me to simply pass by unnoticed, I would happily do that as well विकी ने बताया कि कैसेश के बारे में अपने डाद शाम कॉशल से उन्हें पता चला था चो डंकी में अक्शन डारेक्टर थे My father, शाम कॉशल, was working on डंकी and because Sukhi had the fire sequence, my father asked Hirani who was playing the part He wanted to know मुझे किसको जलाना है So Hirani said that he wanted somebody like Vicky but did not offer it to me because he thought it was a small role When my dad came home, I asked him how the meeting went He recounted the interaction with Hirani and I said, really? Well, ये जानने के तुरन बाद, Vicky पहुँच गए डंकी डेकर के office and he quoted The very next day, I called Raju sir and told him that if it had to be somebody like me, then why not me? I landed up in his office that very day and said yes without even listening to the script The first time I saw the full film was during the screening I only knew my path यानी साफ है कि Vicky कौशन सिर्फ और सिर्फ राजकुमार हिरानी के साथ काम करने के ले ले एक्साइटिद थे और इसले वो क्या हमियो तक करने को हो गए रडी केर फिल्म में शारुक खान और दापसी पन्नू ली ड्रोन्स में and डंकी is a saga of friendships, illegally crossing international borders, nostalgia for home and love सब्सक्र जारश में झाल झाल